तो जैसा कि आप सभी ने अपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, आज हम कम्प्लीटली एनिमल एक्ट है उसके बारे में बात करेंगे, उसके इंट्रोडक्शन को देखेंगे, कुछ Definitions होती हैं एनिमल कमिटी, experiment and breeder वगैरह, इन सभी की डेफिनेशन को भी हम वहाँ पर चेक करेंगे। And cruelty to animal and breeding and stocking of animal, perform performance of experiment, transfer and acquisition of animal for testing, records देखेंगे उसके, एंड रजिस्ट्रेशन कैसे होता है वो सारी चीज़ें देखेंगे। अगर कोई गलती होती है तो हमें कितने जुर्माना लगेगा, मतलब ऑफेंसेस एंड Penalties के बारे में हम आज बात करेंगे। Jurisprudence की Unit-4 का सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपका एनिमल एक्ट है, जो कि ज़्यादातर आपके सेमेस्टर में पूछ लिया जाता है। तो आज हम अपने एनिमल एक्ट को कम्प्लीटली डिस्कस कर लेंगे। तो लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले अगर आप सभी ने अपने चैनल Graceful Pharma को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको सारी की सारी जो नोटिफिकेशंस हैं लेक्चर की वो आपको प्रोवाइड होती रहें। एंड इसके बाद हम जैन में स्टार्ट करेंगे अपने जीपैट सीरीज़, जिसमें हम डेली आपको एमसीक्यूज़ प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, मैं देख लेना है कि जो हमारा जो एनिमल एक्ट है ये हमारा 1960 में आया था। इसके जो रूल्स और रेगुलेशंस थे वो बेसिकली हमारे 1998 में पब्लिश हुए थे। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं सबसे पहले इसकी Definitions के बारे में। डेफिनेशन में हमारा सबसे पहले है एनिमल, हम living creature other than a human being, मतलब ह्यूमन बीइंग को छोड़ के जितने भी लिविंग क्रिएचर हैं उन सभी, उन सभी को हम यहाँ पे एनिमल बोलते हैं। ठीक है, एंड ब्रीडर होता है आपका, हम इन शॉर्ट अभी ब्रीडर को समझ लेते हैं, क्योंकि ब्रीडर जो आपका Breeding है या ब्रीडर है या ब्रीड है वो आपका इस जो एनिमल एक्ट है इसके अंदर बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाएगा। ठीक है, तो अभी आप बस समझ लो Breeding मतलब होता है किसी एनिमल की नस्ल पर के बारे में पता लगाना, कि जब, क्योंकि क्या होता है कि जब हम क्लिनिकल ट्रायल्स करते हैं किसी न्यू ड्रग के लिए तो सबसे पहले हमें वहाँ पे आपके प्री क्लिनिकल ट्रायल्स होता है, क्लिनिकल ट्रायल्स होता है, then वो आपकी मार्केट में पब्लिश होती है। ठीक है, तो जो प्री क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं वहाँ पे, वहाँ पे आपके एनिमल को चूज़ किया जाता है। ज़्यादातर आपके मंकी होता है वहाँ पे, माइस होता है और रैबिट होता है। ये तीन ऐसे एनिमल होते हैं जिनको ज़्यादातर क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं न्यू ड्रग के, वो किए जाते हैं। तो वहाँ पे हम देखेंगे कि किस टाइप की, किस नस्ल के वहाँ पे एन-, आपके animals का यूज़ किया जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें हमारी कहलाती हैं ब्रीडर। ठीक है, कमिटी, अब कमिटी में भी कुछ नहीं है, आपकी वहाँ पे इंडिविजुअल कमिटी बनी होती है, कंपनी होती है, फिल्म बनी होती है, कॉरपोरेशंस होते हैं वहाँ पे, और आपकी अलग-अलग इंस्टीट्यूट वगैरह होती हैं। न्यू ड्रग के लिए क्लिनिकल ट्रायल्स किए जाते हैं एनिमल पर, तो उस experiment को परफॉर्म करने वाली सारी की सारी जो कमेटी होगी वो भी वहाँ पे बैठी होगी। वही सारे के सारे जो animals होंगे, किस नस्ल के हमें एनिमल लेने हैं, किस ब्रीडर के हमें एनिमल को सिलेक्ट करना है, वो सारी की सारी चीज़ें हमारी कमेटी ही देखेगी।
और अब बात कर लेते हैं इसके ऑब्जेक्ट क्या होते हैं, क्या-क्या ऐसे रीजंस होते हैं जिनके लिए हमारे एनिमल एक्ट को पारित किया गया या एनिमल एक्ट को लागू किया गया। In modern days research animal are important experimental subject because of physiologically are similar to the human being. इसका मतलब था इन मॉडर्न डेज में क्या होता है कि जो रिसर्च हो रही है वो न्यू ड्रग को डेवलप करने के लिए किसी न किसी एनिमल पर बहुत सारे experiment किए जाते हैं, तब कहीं जाके आपकी ड्रग आपकी मार्केट में पब्लिश हो पाती है। तो वो एनिमल पे क्यों करते हैं? क्योंकि एनिमल की जो फिजियोलॉजी है और ह्यूमन बीइंग की जो फिजियोलॉजी है वो बहुत ज़्यादा सिमिलर है, इसलिए वो सबसे पहले जो क्लिनिकल ट्रायल्स करते हैं, प्री क्लिनिकल ट्रायल्स, वो सबसे पहले आपके एनिमल पर ट्राई करते हैं। अगर एनिमल में अच्छी तरह से उसमें फार्माकोलॉजिकली इफेक्ट हमें अच्छा मिल रहा है, then वो अपना नेक्स्ट स्टेज पे, अ, अप्लाई करते हैं या अपने नेक्स्ट फेज में वो आते हैं। ठीक है, safety and efficacy of drug experiment on animal and unavoidable. Drug की सेफ्टी और एफिकेसी के टेस्ट के लिए एनिमल पर ये सारे टेस्ट किए जाते हैं, क्योंकि जिससे कि हमें ड्रग के बारे में, ड्रग की जो फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट है उसके बारे में हमें प्रॉपर तरीके से पता चल सके। और ये जो experiment होते हैं ये अनअवॉइडेबल होते हैं आपके, क्योंकि इन्हें हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। मैं आपको यहाँ पे एक आपकी स्क्रीन पे एक शो, अ, पिक्चर आ गया होगा, क्योंकि मैं एक ही पिक्चर यहाँ पे लगा पाऊँगा, अदरवाइज़ मैंने ज़्यादा पिक्चर ऐड कर दिए तो यूट्यूब की गाइडलाइंस होती हैं उनके थ्रू अपनी वीडियो भी गायब हो जाएगी। तो इसलिए आपकी स्क्रीन पर बस एक ही पिक्चर लगाऊँगा मैं। अगर इसमें भी कोई प्रॉब्लम हुई तो बाद में मैं इसे कट कर दूँगा। एक पिक से आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि ये जो, अ, एनिमल पर ट्रायल्स किए जाते हैं वो कितने खतरनाक होते हैं। नेक्स्ट है हमारा clinical trials under D and C, मतलब provided by the data generation on animal toxicology and pharmacology. अगर किसी न्यू ड्रग के लिए क्लिनिकल ट्रायल्स जब भी होती है तो उसके लिए डेटा जनरेट होता है, तो वो सारी की चीज़ें, तो वो डेटा कब जनरेट होता है, जब आपके एनिमल पे जब हम ट्रायल्स करते हैं तो सारी की सारी जो उसकी फिजियोलॉजी के बारे में पता चल जाता है, हमें फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट के बारे में पता चल जाता है कि एनिमल की बॉडी में फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट कैसे हो रहा है, टॉक्सिकोलॉजी इफेक्ट कैसे हो रहा है। उसके बाद ही हमारे सारे डेटा को जनरेट किया जाता है और उसके बाद किसी एक डॉक्यूमेंटेशन फॉर्म में उसे लिखा जाता है कि हाँ भाई हमने क्लिनिकल ट्रायल्स किया था हमारे इस एनिमल के पास, एनिमल की बॉडी पे, और जो भी इफेक्ट है हमारी ड्रग का बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अब हम इसे नेक्स्ट फेज प्रिवेंशन और Cruelty to Animal Act 1960 has been enacted to prevent unnecessary pain on suffering on animals. Animal को अननेसेसरी पेन ना हो और उन्हें कहीं भी ज़्यादा स-, ज़्यादा सफ़र ना करना पड़े, इसके लिए ये एक्ट आपका आया था। क्योंकि एक एनिमल एक्ट है ये इसलिए आया था क्योंकि जितने भी आपके एनिमल, अगर एनिमल है तो उसे ऐसे ही ना पकड़ें, मतलब आपको पहले चूज़ कर लेना है, अपनी कमेटी से बात कर लेना है, then आपको किसी भी एनिमल को, अ, लेना है, तब उस पर क्लिनिकल ट्रायल्स करने हैं या experiment है जो भी आपकी ड्रग का, तब आपको करनी है। क्योंकि ज़्यादातर जो experiments होते हैं किसी भी न्यू ड्रग को, अ, मार्केट में आने से पहले आपके एनिमल पर ट्राई की जाती हैं, तो।
ये सारी चीज़ें वहाँ पे हमें चेक कर लेनी है कि हमारा जो एनिमल है कहीं वो किसी चीज़ से सफ़र तो नहीं करना, या उसे अननेसेसरी जो पेन होता है वो हमें वहाँ पे नहीं देना है। Breeding of and experiment on animal rules 1998 has been incorporated in this act. मतलब 1998 में experiment के लिए और Breeding के लिए कुछ रूल्स इनको इस एक्ट के अंदर आपका ऐड किया गया है, तो उन एक्ट के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। तो और ये जो एक्ट है आपके होल इंडिया में आपका लागू कर दिया था। अब जब से आपका 370 जो आर्टिकल है आपका जम्मू एंड कश्मीर से हटा है, तब है Cruelty to animal act. अगर हम इसकी बात करें तो Cruelty क्या क्या चीज़ें इंक्लूड की गई हैं। Subjecting any animal to unnecessary pain and suffering और ट्रीटमेंट, मतलब जो अननेसेसरी पेन दिया जाता है, सफ़र किया जाता है एनिमल को, वो सारी की सारी चीज़ें वहाँ पर नहीं होनी चाहिए। Employing an unfit animal for work और लेवल, मतलब जो लेना चाहिए कि जो एनिमल हमने चूज़ किया है क्या वो है अनफिट है, ये सारी चीज़ें वहाँ पे हमें चेक कर लेनी है, क्योंकि जो भी हमारे ट्रायल्स होंगे वहाँ पे हमारे अनफिट animals होंगे उन पे हम ट्रायल्स करेंगे। क्योंकि अगर हेल्थी हम लेते हैं तो वहाँ पे क्या है, अगर जैसे कैंसर की मेडिसिन बनी तो सबसे पहले क्या है कि अगर जिस एनिमल को हमने चूज़ किया है उसे कैंसर नहीं है तो वहाँ पे कैंसर का इंजेक्शन देंगे। जब उसे कैंसर करेंगे तो उसे क्या होगा भाई, बहुत ज़्यादा दर्द पेन वगैरह उसे सहना पड़ेगा, तो वहाँ पे वो सारी चीज़ें वहाँ पे नहीं होनी चाहिए। Willingly and un unreasonably administered and वही चीज़ जो मैंने अभी आपको बताया कि उसे मतलब कोई भी चीज़ जो इंजूरियस पेन्स वगैरह नहीं होनी चाहिए, या इंजूरियस ड्रग्स होती हैं वो आपको इंसर्ट नहीं करनी है उसकी बॉडी के अंदर, या आपको कोई डोमेस्टिक एनिमल होते हैं, कैप्टिव animals होते हैं, उनको ऐसे ही चूज़ नहीं कर लेना। वहाँ पे कमेटी की हेल्प से ही आपको सारे के सारे जो animals होते हैं वहाँ पे चूज़ कर लेने हैं। Failure to provide any animal with sufficient food, drink और shelter by its owner. IAEC जो Institutional Animal Ethics Committee है उसमें आपके कौन-कौन से मेंबर होने चाहिए उनके बारे में हम यहाँ पे देखेंगे। तो एक आपका बायोलॉजिकल साइंटिस्ट होना चाहिए, दो साइंटिस्ट होने चाहिए आपके अलग-अलग बायोलॉजिकल डिसिप्लिन से, और एक आपका वेटरनेरियन होना चाहिए, मतलब जो आपके पशु रोग विशेषज्ञ होते हैं वो होने चाहिए आपके, ठीक है। और the scientist in charge, एक इंचार्ज होना चाहिए, एनिमल फैसिलिटीज़ होती हैं वहाँ से एक आपका इंचार्ज होना चाहिए, एक साइंटिस्ट होना चाहिए जो सारी की सारी जो फैसिलिटीज़ होती हैं वहाँ पे वो चेक करेगा कि एनिमल के लिए जब भी क्लिनिकल ट्रायल्स किए जा रहे हैं तो वहाँ पे क्या जो प्रोवाइड वहाँ पे एनिमल को जो भी फैसिलिटीज़ मिलनी चाहिए क्या वहाँ पे प्रॉपर तरीके से हैं कि नहीं है, ये सारी चीज़ें भी वहाँ पे चेक कर लेनी है। A scientist from outside the institution alternative होना चाहिए, एक नॉमिनी होना चाहिए वहाँ पे कमेटी का। आपका जो एनिमल एक्ट है वहाँ पे लागू है। जब वहाँ पे जम्मू कश्मीर में आपका 370 आर्टिकल था, जब वहाँ पे कोई भी एनिमल एक्ट लागू नहीं था। अब Breeding and Stocking of animal के अंदर क्या है कि इसकी बात करें तो Breeding को हम सारी जगह पर नहीं कर सकते क्योंकि इसके लिए एक प्रॉपर अप्रूवल की हमें ज़रूरत पड़ती है। केवल उन्हीं जगह पर Breeding किया जाता है जहाँ पे हमारे ऑलरेडी कोई रजिस्टर्ड कमेटी है या रजिस्टर्ड मेंबर हैं, बस वहीं पे हम अपनी जो Breeding and Stocking of animals है उनको हम कर सकते हैं। ठीक है, नस्ल के बारे में या नस्ल के जो अलग-अलग नस्ल के जो एनिमल होते हैं उनको स्टॉक कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम आ, कहीं भी नहीं कर सकते, एक प्रॉपर इनके लिए अप्रूवल वगैरह लेना पड़ता है तभी हम आ, इन्हें आगे कर सकते हैं या किसी भी experiment के लिए हम इनका यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है कि जब भी हम experiment करना होता है तो इस CPCSEA की जो guidelines होती हैं या CPCSEA की जो कमेटी होती है वो हमें अप्रूवल प्रोवाइड कराती है। सबसे पहला हमारा Breeding and Stocking of animal की जो कमेटी है वो हमारे न्यू दिल्ली में इस्टेब्लिश है, शास्त्री भवन के पास। प्रॉपर तरीके से एक कमेटी होती है जो कि सारे के सारे जो इन्फॉर्मेशंस होती हैं उन्हें कलेक्ट करके रखती है, जैसे कि experiment आपके कौन किस टाइप के कौन सा एनिमल यूज़ किया गया है, कहाँ पे आपने रखा है, उस जहाँ पे आपने उस एनिमल को रखा है वहाँ पे फैसिलिटीज़ कैसी हैं, और details of Breeding of animals, मतलब किस नस्ल का आपने एनिमल का यूज़ किया है, ट्रेड्स वगैरह, इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह, ये सारी चीज़ें वहाँ पे चेक कर लेनी है। और आपके मैन पावर को भी चेक करने का काम करती हैं आपकी, क्योंकि वहाँ पे मैन पावर को भी चेक किया जाता है कि और कि आपके जो मैन पावर वहाँ पे यूज़ क्लिनिकल ट्रायल्स कर रहे हैं क्या वो ट्रेंड हैं कि नहीं है, कि भाई चल रहा है दे दनादन, तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे चेक की जाती हैं। और आप जो नोट्स हैं आपकी स्क्रीन पे शो हो रहे हैं, आप इजीली कर सकते हो। ये मुझे एक आपकी तरह ही स्टूडेंट है अभिनव, उसने मुझे टेलीग्राम पे दिया है, तो उसने बोला था एक बार इसको भी दिखा देना आप। तो ये सारे हैं, नॉर्मली मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़ा पीडीएफ है। ऑफ Experiments में आपको देख लेने हैं कि जो आप एनिमल पे परफॉर्म करने वाले experiment को, क्या वो सारी के सारे हमारे जो इक्विपमेंट्स होते हैं वो सारे के सारे स्टेराइल हैं कि नहीं है। वहाँ पे हमारे जो डिजीज़ जैसे कि देख लेने हैं कि उसे हम कौन सी डिजीज़ करने वाले हैं या कौन सी डिजीज़ उसे है पहले से, ये सारी चीज़ें भी हमें वहाँ पे चेक कर लेनी है। क्योंकि न्यू ड्रग जब हम जब उसे इंसर्ट करेंगे किसी न्यू ड्रग को, तो वहाँ पे कोई भी उसकी बॉडी में अदर मतलब प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। या जैसे कि कैंसर की बनाई है तो उसे कैंसर है, अगर किसी एनिमल को कैंसर है तभी आपको उस पर इंसर्ट करना चाहिए, अदरवाइज़ आपको इंसर्ट नहीं करना चाहिए। या आपने जब एनिमल चूज किया है तो हेल्थी था बट आपने क्या किया उसके अंदर कैंसर वाला, कैंसर के लिए आपने इंजेक्शन दे दिया, जब उसे कैंसर किया तब आपने उसे ड्रग दी, तब कहीं जाके आपने उसकी फिजियोलॉजी के बारे में पता लगाया। तो आपको ये सारी चीज़ें भी नहीं करनी, ठीक है। ट्रायल्स हैं एनिमल पर वो प्रॉपर तरीके से एक वे में होनी चाहिए, कोई भी वहाँ पे गलती नहीं होनी चाहिए। और जो भी आप करें वो सारे के सारे जो डॉक्यूमेंटेशन फॉर्म में आपके पास होनी चाहिए और आपके पास रिटर्न में भी वहाँ पे प्रॉपर तरीके से होनी चाहिए। SEA जो guidelines होती हैं उनके थ्रू आपको प्रॉपरली काम करते रहना चाहिए, क्योंकि CPC जो SEA जो आपको अप्रूवल प्रोवाइड कराती है वही आपकी सारी चीज़ें कभी भी चेक कर सकती है। अगर कोई प्रॉब्लम आपकी मार्केट में पब्लिश होने के बाद अगर कोई प्रॉब्लम भी आती है तो वो आपकी फिर से चेक करेगी और आप पे Penalties वगैरह लगाएगी।
नेक्स्ट है आपका experiment जब भी परफॉर्म किया जाएगा तो वहाँ पे एक सुपरवाइज़र होना चाहिए, एक क्वालिफाइड पर्सन होना चाहिए जो कि सारी चीज़ों को वहाँ पे चेक चेक करेगा। एक वेटरनरी साइंटिस्ट होना चाहिए वहाँ पे, मेडिसिन्स जो उसे दे वो सारी की सारी वहाँ पे रिकॉर्ड होनी चाहिए। किस लैब्स में आपने उस चीज़ को किया, किस लैब्स में आपने एनिमल सर्विस की है वो सारी चीज़ें वहाँ पे होनी चाहिए। और आपकी जब भी आप करें तो एक रिकॉग्नाइज्ड गवर्नमेंट की देख रेख में ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। Experiment shall be perform with due to care and humanity, मतलब जब भी आप experiment परफॉर्म करें तो मतलब थोड़ा देखभाल के ही करें, ये नहीं कि दे दनादन लगे हैं, तो ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। अननेसेसरी पे नहीं होना चाहिए। Suffer and acquisitions of a animal for experiment, इसमें कुछ नहीं है, जो भी आपके पास डेटा है अब आपको उसे ट्रांसफ़र करना है अपने अथॉरिटी को, वो सारी की सारी जो अथॉरिटी होगी, वो कमेटी होगी, वो सारे के सारे रजिस्टर्ड ब्रीडर्स होंगे, वो उन सारी चीज़ों को आपको उन सारी चीज़ों जो आपने डॉक्यूमेंटेशन बनाए हैं तो वो रजिस्टर्ड ब्रीडर्स उन्हें चेक करेंगे, फिर वो उन्हें अपनी अथॉरिटी के पास भेजेंगे, अपनी इंस्टीट्यूट के पास भेजेंगे। Then वो सारी की सारी चीज़ें अगर आपकी अच्छी होती हैं तो आपकी जो ड्रग का नेक्स्ट फेज है वो आपके पास आ जाए। की बात करें तो बेसिकली जो पेनल्टी होती है, अगर आपने ये सारी चीज़ें की, आपने क्लिनिकल ट्रायल्स किया है एनिमल पर, बट आपके जो एनिमल है उसे आपने पेन दिया, बहुत ज़्यादा पेन वगैरह दिया है या अननेसेसरी पेन हुआ उसे, आपने सफ़र किया उसे बहुत ज़्यादा परेशान मतलब वगैरह, और हेल्थी था आपका वो एनिमल, तो अगर किसी को पता चल गया या गवर्नमेंट को पता चल गया या जो आपकी CPCSEA जो आपकी कमेटी होती है जो अप्रूवल प्रोवाइड कराती है, अगर उसे पता चल गया तो वो आपको पेनल्टी देगा, दो दो सौ रुपये आपको पेनल्टी मिलेगी और तीन साल की जेल भी हो सकती है। तो I hope आप सभी को आज का लेक्चर अच्छे तरह से समझ में आया होगा, Animal Act 1960। सो अब हम चलते हैं, एंड अगर कोई क्वेरी हो तो मुझे कमेंट में करके बताएं। इसका जो पीपी है वो आपको अभी मिल जाएगी ग्रुप में, आ, मतलब वीडियो अपलोड होने के दो घंटे बाद आपको ग्रुप में मिल जाएगी, क्योंकि थोड़ा बहुत पीपी को भी एडिट करना है क्योंकि इस नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, stay safe and good bye.